दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें, स्टॉक के अंदर आज गिरावट देखने को मिल रही है। अब इस गिरावट के पीछे दो बड़ी वजह, एक तरफ तो बाजार में गिरावट का माहौल बना हुआ है, फाइनेंस सेक्टर में भी गिरावट है और पूरे बाजार में गिरावट है। दूसरी तरफ बहुत जबरदस्त स्टॉक दौड़ चुका है, ऐसे में प्रॉफिट बुकिंग आ रही है और इस वजह से स्टॉक थोड़ा सा नीचे है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ बड़े फंड हाउस जम के खरीदारी भी कर रहे हैं, जो इशारा करे कि भले ही थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग है उसके बाद में एक शानदार तेजी फिर शुरू हो सकती है। अब जैसे कि कंपनी के रिजल्ट की डेट भी आ चुकी है, रिजल्ट अगर बेहतर होगा तो उसके बाद तो एक जबरदस्त तेजी फिर शुरू होगी, एक नया इसको ट्रिगर मिल सकता है। तो रिजल्ट का इंतजार करना होगा कैसा रिजल्ट रह सकता है। साथ में dividend को लेकर काफ़ी लोगों के मन में जो क्वेश्चन है उसके भी जवाब जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। कब तक dividend हमें अकाउंट में मिलता हुआ दिखाई देगा, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और क्या लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके irfc में निवेश करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से सरकार एक के बाद एक अनाउंसमेंट कर रही है, बहुत सारे रेलवे के लिए इन्वेस्टमेंट करने को सरकार तैयार है। आप देख ही सकते हो कि बहुत सारे जो ट्रैक है जो अभी सिंगल है उसको डबल किया जाएगा, सारे के सारे ट्रैक का इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा। इसके अलावा सभी रेलवे स्टेशन को रीडेवलप किया जा रहा है, तो इन्वेस्टमेंट तो बहुत होने वाला है। और ऐसे में irfc जिसने आप देखते हो कि आर आई टी एस के साथ में एक एम ओ यू साइन किया है, दोनों मिलके बिजनेस टाइप के अंदर, अ, म्यूचुअल प्रोजेक्ट ढूंढेंगे और कारोबार को आगे बढ़ाएंगे। तो क्या इस समय हमें irfc में एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करना चाहिए? क्या ये आने वाले समय में हमें 500 के टारगेट दिखा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग साढ़े दस ग्यारह के आसपास का टाइम है। बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो 65,535 के स्तर पे, जहाँ पे 310 पॉइंट की भारी गिरावट है, यानी 0.47% अभी इस समय बाजार आपको गिरता हुआ दिखाई देगा, लगभग आधा परसेंट की गिरावट है। अब यहाँ पे देख सकते हो बाजार की शुरुआत ही निगेटिव हुई, लेकिन गिरावट बढ़ी नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे अगर आप देखें तो ट्रेडिंग आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी, आपको गिरावट बढ़ती हुई दिखाई देगी। और ये जो सिग्नल है ये बाजार के लिए ठीक नहीं, क्योंकि लगातार एफ आई बाजार में बिकवाली कर रहे हैं। पिछले कई दिनों से इस महीने में लगातार उन्होंने बिकवाली की और इसका असर निगेटिव देखने को मिल रहा है। उनकी बिकवाली की वजह से बाजार में गिरावट का माहौल बना हुआ है। बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में भी गिरावट है। आप देख सकते हो कि 9564 के स्तर पे 0.62% की गिरावट है। तो फाइनेंशियल सर्विस के अंदर देखें तो जो गिरावट है वो सेंसेक्स से ज़्यादा है और इसी वजह से अगर आप देखें तो उसका असर भी irfc पे देखने को मिल रहा है। स्टॉक की शुरुआत ही निगेटिव हुई 49.90 पर, जबकि कल की क्लोजिंग 50.30 के आसपास थी। वैसे कल देखें तो आप इंट्राडे में 52 का इसने हाई बनाया था, उसके बाद में स्टॉक नीचे भी आया क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग कल भी देखने को मिली थी। अब आप देख सकते हो कि आज जो हाई है दिन का वो 50.10 का है।
और जो लो बना है वो है 48.05 का, यानी स्टॉक बिल्कुल दबाव में दिखाई दे रहा है। और इस समय लगभग 11 के आसपास का टाइम है तो 48.75 के आसपास स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जहाँ पे 3.08 परसेंट की गिरावट बनी हुई है। तो कुछ बड़े फंड हाउस की खरीदारी और इस वजह से इतनी ज़बरदस्त गिरावट नहीं हो रही है, लेकिन जैसे अगर सेलिंग प्रेशर बढ़ा तो आप डेफिनेटली देख सकते हो यहाँ पे गिरावट बड़ी हो सकती है। और इसने ज़बरदस्त रिटर्न भी दिया ऑलरेडी, उसकी वजह से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ये आप देखें तो ये माहौल निगेटिव बना हुआ है। दो दो अगस्त को आप देख ही सकते हो thirty nine point seven zero के आसपास स्टॉक था, टू परसेंट की यहाँ पे गिरावट हुई थी। तीन अगस्त को स्टॉक सीधा forty four point seven zero के आसपास चला गया, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट की बम्पर तेजी के साथ में। इसके बाद में चार अगस्त को स्टॉक की बात करें तो forty five point zero five के पास था, पॉइंट एट परसेंट की मामूली सी तेजी बनी, यानी एक बड़ी तेजी के बाद थोड़ा सा स्टॉक स्टेबल हुआ। उसके बाद सात अगस्त को फिर से एक ज़बरदस्त जंप देखा हमने, स्टॉक सीधा forty nine point seven five पे जाता हुआ देखा, टेन पॉइंट फोर परसेंट की बम्पर तेजी के साथ में। कल आठ अगस्त को देख सकते हो कि फिफ्टी पॉइंट थ्री जीरो के आसपास क्लोजिंग दी थी, वन पॉइंट वन परसेंट की तेजी के साथ, लेकिन इंट्राडे में ये फिफ्टी टू तक भी गया था। ऐसे में स्टॉक बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है, यानी जो स्टॉक चालीस से नीचे था दो अगस्त को, वो पाँच देखते हो कि पाँच ट्रेडिंग सेशन में ही पचास को क्रॉस किया। इस वजह से प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी, लेकिन जल्दी यहाँ पे एक शानदार तेजी का दौर फिर शुरू हो सकता है। इसके रिटर्न को देख सकते हो, आईपीओ आने के बाद इसने दो साल में वन हंड्रेड फाइव परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। वन ईयर की बात करें इसने one hundred twenty six percent का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, यानी आपके पैसे इसने डबल किए। सिक्स मंथ की बात करें इसने sixty point nine six percent का शानदार रिटर्न दिया है। सिर्फ थ्री मंथ की बात करें स्टॉक ने फोर्टी सेवन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और वन मंथ के हिसाब से भी देखें तो फोर्टी सिक्स परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। पिछले एक सप्ताह में स्टॉक ने ट्वेंटी टू परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है। तो काफ़ी ज़बरदस्त तेजी के बाद यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग हावी हो रही है। आज वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है स्टॉक, देख सकते हो कि I R F C, H C C और सुजलॉन एनर्जी, इसके अलावा इरकॉन इंटरनेशनल, यह देख सकते हो कि एन एस ई में वॉल्यूम टॉपर बने हुए, काफ़ी भारी वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। और आप देख सकते हो कि अब यहाँ पे रिजल्ट भी हमारे सामने आने वाला है, डेट आ चुकी है ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस, तो आप देख ही सकते हो कि दो दिन बचे हैं, रिजल्ट हमारे सामने होगा। और इसके लिए इनसाइडर ट्रेडिंग ऑलरेडी पहले से बंद है, तो ट्रेडिंग विंडो क्लोज जो हुई है वो खुलेगी अब तेरह तारीख को, नॉर्मल ट्रेडिंग हो पाएगी। तब तक के लिए जो कंपनी से संबंधित लोग हैं, चाहे बोर्ड के सदस्य हो या फिर एम्प्लॉय, सबके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है, क्योंकि ये एनएससी का रूल्स है। एक बार रिजल्ट के बारे में संभावना बन जाती है, रिजल्ट पता चलता है, उसके बाद में वो ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसका वो मिसयूज भी कर सकते हैं। अब रिजल्ट की बात करें तो पिछले कुछ रिजल्ट बहुत ही शानदार रहे थे। अब साल भर की बात करें तो देख सकते हो कि मार्च 2022 में five thousand nine hundred thirty rupees के आसपास इनका रिवेन्यू था। जून में ये five thousand six hundred twenty seven rupees के आसपास रिवेन्यू हमें देखने को मिला। इस बार देखते हो मार्च में ये बढ़ के six thousand two hundred thirty six rupees तक पहुंच गया था। तो पिछले जून से बढ़ा है रिवेन्यू लगातार। अब देखना होगा कि इस बार रिवेन्यू कितना बढ़ता है और जितनी तेज़ी के साथ ये रिवेन्यू बढ़ेगा उतने ही इसकी प्राइस बढ़ने की संभावना बन जाएगी। प्रॉफिट में यहाँ पे जरूर गिरावट आई थी। आप देख सकते हो कि पिछली बार मार्च में one thousand four hundred ninety three rupees के आसपास प्रॉफिट था, जून में ये बढ़ के one thousand six hundred sixty two rupees तक पहुंच गया था। लेकिन उसके बाद में देखें तो मार्च में फिर से कमी आई है। मार्च क्वार्टर फोर की बात करें तो one thousand three hundred twenty eight rupees के आसपास प्रॉफिट था। अब ये आंकड़ा बढ़ना चाहिए। अगर यहाँ पे फिर से नीचे की तरफ अगर ये आंकड़ा ज़्यादा दिखाई देगा, यानी प्रॉफिट कुछ कम हुआ, तो जैसे कि स्टॉक तो बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है तो प्रॉफिट बुकिंग हावी हो सकती है और स्टॉक नीचे आ सकता है, तो काफ़ी बड़ी गिरावट भी हो सकती है। और इसीलिए जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है उनको थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए इस समय, या फिर वो रिजल्ट का इंतजार करें। अगर रिजल्ट में कमी रहे तो उस समय तो उनको डेफिनेटली प्रॉफिट बुक कर ही लेना चाहिए। अब पिछले कुछ सालों की इसकी परफॉर्मेंस देखें तो लगातार प्रदर्शन तो बहुत ही अच्छा है, भले किसी क्वार्टर में कमी आए, लेकिन 2020 से देखेंगे तो लगातार प्रॉफिट रेवेन्यू बढ़ रहा है। 2020 की बात करें तो 13.42 थाउजेंड रुपीज़ का इनका रिवेन्यू था और 3.19 थाउजेंड रुपीज़ का इनको प्रॉफिट मिला था। 2021 में रिवेन्यू बढ़ के 15.77 थाउजेंड रुपीज़ तक पहुंच गया और प्रॉफिट बढ़ते हुए 4.42 थाउजेंड रुपीज़ तक पहुंच गया। 2022 की बात करें तो सीधा प्रॉफिट 20.30 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया और प्रॉफिट 6.09 थाउजेंड रुपये तक पहुंच गया। 2023 की बात करें तो प्रॉफिट बढ़ते हुए 6.34 थाउजेंड रुपये तक पहुंच गया और रेवेन्यू 23.93 थाउजेंड रुपये तक पहुंच गया। यानी हर साल कहीं पर भी आपको कमी नहीं दिखाई देगी, रेवेन्यू और प्रॉफिट बढ़ रहा है और यही इशारा है कि स्टॉक आने वाले समय आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। अब जैसे कि कंपनी ने dividend का ऐलान किया है तो ये जो टोटल डेढ़ रुपये का dividend है फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए, उसमें से अगर आप देखें तो 80 पैसे का जो dividend है ऑलरेडी कंपनी ने दे दिया, अब 70 पैसे का dividend बाकी है। इस तरह से पूरा डेढ़ रुपये का dividend मिलने वाला है। और इससे पहले देखें तो अगर आप कंपनी ने 2021 में दो बार dividend दिया, 1.05 रुपीज़ और 0.77 पैसे। इसके बाद 2022 की बात करें तो सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री पैसे और उसके बाद में पॉइंट एट जीरो, और इस बार देखें तो 70 पैसे का dividend का ऐलान किया है। तो ये सेवन परसेंट का जो dividend है, आप ये देख सकते हो सत्तर पैसे का dividend एनुअल जनरल मीटिंग होगी तब उसमें अप्रूवल मिलने के बाद, शेयर होल्डर की रजामंदी मिलने के बाद आपको मिलने वाला है। तो ये ऐलान हो चुका है कंपनी की तरफ से अभी, लेकिन अभी dividend मिला नहीं है। तो ये dividend एजीएम के दौरान यहाँ पे इसकी डेट आएगी, अब इसकी डेट नहीं आई है और इसीलिए ये dividend नहीं मिला, लेकिन कंपनी ने इसका ऐलान कर दिया है तो ये dividend आपको मिलने वाला है, लेकिन अभी इसकी डेट नहीं आई है। और जैसे रिजल्ट आप देखें तो ये कंप्लीट होगा, उसके बाद में अगर आप कंपनी की तरफ से जब एजीएम का ऐलान होगा उसमें शेयर होल्डर की रजामंदी ली जाएगी और उसके बाद ये dividend दे दिया जाएगा। तो अभी आपको इंतजार करना है, लेकिन ये सत्तर पैसे कंपनी की तरफ ऑलरेडी dividend दिया जा चुका है, कंपनी ने इसका अनाउंसमेंट किया है। और आप देख सकते हो कि जैसे ही शेयर होल्डर की रजामंदी मिले उसके बाद में तीस दिन में ही आपके अकाउंट में dividend आ जाएगा। तो इस तरह से लगभग साढ़े तीन रुपये से लेकर चार रुपये तक का dividend कुल मिला के आपको मिलने वाला है। और प्राइस तो ऑलरेडी देखें तो बहुत ही बेहतर बढ़ी हुई है, जिसमें लोगों को बम्पर रिटर्न ऑलरेडी मिल चुका है, तो चिंता की कोई बात नहीं। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ जिसकी वजह से आज गिरावट हो रही है। तो सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर forty eight point nine five की प्राइस से करीब देख सकते हो यहाँ पे six lakh ninety six thousand शेयरों की बिकवाली हुई। फिर उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर forty nine point one five की प्राइस से seven lakh sixty nine thousand शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। लेकिन फिर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर उसी समय फोर्टी एट पॉइंट एट जीरो की प्राइस से nine lakh eighty nine thousand शेयरों की फिर से बिकवाली हुई। उसके बाद नौ बजकर इक्कीस मिनट पर forty nine point four five की प्राइस से seven lakh eighty five thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई।
उसके बाद नौ बजकर चौबीस मिनट पर forty nine point four zero की प्राइस से सिक्स लाख थर्टी थाउज़ेंड शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। तो फिर नौ बजकर पच्चीस मिनट पर forty nine point three zero की प्राइस से seven lakh twenty six thousand share की फिर से प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर नौ बजकर छत्तीस मिनट पर फोर्टी एट पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से seven lakh eighty seven thousand share की एक बड़ी खरीदारी हुई। तो फिर नौ बजकर उनपचास मिनट पर forty eight point seven zero की प्राइस से eight lakh fifty two thousand share की फिर से बिकवाली हुई। और उसके बाद नौ बजकर इक्यावन मिनट पे forty eight point four zero की प्राइस से twelve lakh sixty six thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई। लेकिन उसके बाद नौ बजकर चौपन मिनट पर forty eight point five five की प्राइस से eight lakh thirty nine thousand शेयरों की फिर से एक बड़ी खरीदारी हुई। तो यहाँ पे बड़े फंड आए, उस खरीदारी भी कर रहे हैं और इसी वजह से एक ज़बरदस्त गिरावट का माहौल नहीं बना, लेकिन जो प्रॉफिट बुकिंग वो काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से हो सकता है कि कुछ गिरावट अभी और बने। तो ऐसे में आपको लॉन्ग टर्म का नजरिया तब तो बने रहे, और अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो अगर आपको अच्छा खासा आप सफिशिएंट प्रॉफिट मिला तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि बड़ी तेजी के बाद प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। और वैसे भी बाजार बहुत ज़्यादा निगेटिव बना हुआ है, वैसे कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है। देख सकते हो कि 84% बाय की कॉल है, 16% सेल की कॉल है। इसका मतलब 100 में से 84% लोग इसको लेना पसंद करें तो तेजी जरूर आएगी और आने वाले पाँच से दस साल में स्टॉक 500 को भी टच कर जाएगा। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं, बने रहे। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.